जब घरवाली हो और बाहर वाली की इंट्री हो जाए तो जो होता है वही पटना के बजरंगपुरी में हुआ। घरवाली पैसों के लिए तरसती रही और बाहर वाली का ऐश चलता रहा। और जब घरवाली ने बाहर वाली को लेकर सवाल उठाया और घर के खर्चे मांगे तो पति आग बबूला हो गया और घरवाली को गोली मारकर घायल कर फरार हो गया. आनन फानन में पड़ोसियों ने घायल घरवाली को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया, जहां महिला की स्थिति स्थिर बनी हुई है. घटना पटना सिटी के आलमगंज थाना के बजरंगपुरी इलाके की है, जहां एक पति ने घरेलू विवाद में अपनी पत्नी को गोली मार दी. घायल महिला को इलाज के लिए नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया. फिर डॉक्टरों के कहने पर महिला को पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाज के लिए रेफर कर दिया. घटना के बाद से ही आरोपी पति फरार है. घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस पूरे मामले की छानबीन में जुट गई है. बताया जाता है कि आरोपी पति विशाल पासवान ने घरवाली के रहते हुए बाहर वाली से गुपचुप शादी रचा ली. पहली पत्नी श्वेता को जब यह पता चला तो वह बेचैन हो गई और एक किराए के घर में रहने लगी. इसी बीच पति अपनी दूसरी पत्नी के साथ रहने लगा. पहली पत्नी किराए के घर में किसी तरह अपना जीवन यापन करने लगी, लेकिन रविवार को पहली पत्नी से मिलने विशाल पासवान आया, जहां पहली पत्नी श्वेता ने उसे घर के खर्च के लिए रुपए मांगे तो दोनों के बीच विवाद हो गया और उसी वक्त विशाल ने अपनी पत्नी को गोली मार दी. घायल महिला के बयान पर मामला दर्ज कर पुलिस जांच में जुट गई है. घटना के संबंध में पूछे जाने पर पीड़िता पत्नी ने बताया कि विशाल पासवान की वह पहली पत्नी है. उसने बताया कि पहली पत्नी के होने के बावजूद भी उसके पति ने पिछले साल दूसरी शादी रचा ली थी. पीड़िता का कहना है कि दूसरी महिला के साथ ब्याह रचाने के बाद उसका पति उसे कोई भी पारिवारिक खर्च नहीं देता था, जिसको लेकर आए दिन विवाद होता रहता था. रविवार की रात विवाद के क्रम में ही उसके पति ने गोली चला दी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गई. घटना के बाद से आरोपी पति फरार बताया जाता है. पुलिस पीड़िता के बयान पर फरार आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर सघन छापेमारी अभियान में जुट गई है.
आ?
दूसरा शादी कहाँ किए न वो? किससे किए न?
जरुआ उरुआ किधर किया हुआ है अनपढ़ जाल गमार से किया है।
अच्छा अच्छा। आपका नाम क्या है? श्वेता।
श्वेता कुमारी।
हाँ सर अभी तक आया नहीं स्वास्थ्य
आपका मैके कहाँ? हाजीपुर है आपका भी है पासवान चौक।
लोधीपुरा।
मधेपुरा है? पास लोधीपुर। लोधीपुर कहाँ ये लोधीपुर पटना लोधीपुर।
पुलिस लाइन के पास।
पुलिस लाइन अच्छा लोधीपुर।
इस मामले को लेकर पीड़िता के मायके वाले पति की गिरफ्तारी के लिए पुलिस पर दबाव बनाए हुए हैं, ताकि बाहर वाली के साथ पति भी गिरफ्तार हो। खुलासा के लिए पटना सिटी से अरुण कुमार की रिपोर्ट।
Audio Jungle.